कि वहां भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाएगी।
हम्म।
मैं सीटों पे नहीं जाऊंगा अभी।
हम्म, हम्म,
और भारतीय जनता पार्टी का रिकॉर्ड है, जहां दो सीटें मिलती वहां पे भी सरकार बनाती है, जहां कम सीटें मिलती वहां पे भी सरकार बनाती है।
हम्म।
या तो मैं तो ये कहता हूं कि जब चुनाव जीतते हैं तो वो सरकार बनाते हैं और चुनाव हारते हैं तो यकीनन सरकार बनाते हैं। गृह राज्य में प्रदर्शन अच्छा करना ये उनकी मजबूरी है, ये अनिवार्यता है यदि राजनीति में उन्हें 2024 में डंके की चोट पे रहना हो तो। इस बार भी वो अपने ही नाम पे वोट मांग रहे हैं, लेकिन 27 साल आपके नाम पे वोट देने से हमको मिला क्या? 2002 में जब नरेंद्र मोदी आए थे तब की समस्याएं गुजरात की और आज की समस्याएं गुजरात की, कोई फर्क नहीं है। तथाकथित जो गुजरात का विकास का मॉडल बताया जाता था वो ढकोसला था और वही ढकोसला अब सामने आ रहा है। इसी कारण BJP को लगातार इतनी मेहनत करनी पड़ रही है जितनी मेहनत वो किसी राज्य में करते हुए दिखाई नहीं देती।
हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और सलाम अलैकुम। मैं हूं mohammad ahmad kazmi, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम Aap Ke Roobaru. इस कार्यक्रम में हम आपको कुछ जानकार लोगों से, बड़े लोगों से मिलवाते हैं ताकि कुछ खबरों पर चर्चा की जा सके और जो कुछ हमें गोदी मीडिया बताता है उससे कुछ आगे तक देखने की हम इसमें कोशिश करते हैं। इस वक्त गुजरात चुनाव जो है वो बहुत बड़ी खबर है। बहुत बड़ी खबर इसलिए भी है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी सिर्फ एक स्टेट के इलेक्शन में 38 रैलियां कर रहे हैं। ये एक तरह से लगता है कि BJP लाइफ एंड डेथ का सवाल है। 2024 हमारे सामने है, उसकी तैयारी के तौर पर इसे समझा जा रहा है। इस के अलावा भी वहां नई बात यह है कि आम आदमी पार्टी वहां पहुंची है, जिसने अब से पहले दिल्ली और पंजाब में सरकारें बना ली हैं। कुछ लोगों को शक होता है कि ये BJP की बी टीम है कांग्रेस का सफाया करने के लिए। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, वो अच्छा काम कर रहे हैं दिल्ली में और वो शायद ऑल्टरनेट सियासी नजरिया लेकर के आए हैं। इस सब पर बात करने के लिए मेरे साथ आज खास मेहमान है, हमारे चैनल पर पहली बार हमें उन, उन्होंने वक्त दिया है। आपका नाम है Ashok Vankhede जी, जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं, तकरीबन 30-35 साल का जर्नलिज्म का तजर्बा है और आप मराठी, हिंदी, अंग्रेजी अखबारों में आपके कॉलम रेगुलर छपते हैं। बहुत ही गैर जानिबदार और बैलेंस नजरिए के लिए जाने जाते हैं और अपनी बात निडर होकर के रखते हैं। ये बहुत बड़ी बात है और आज के ज़माने में ये क्वालिटी किसी में अगर बाकी है तो वो एक तरह से टेस्ट से गुजर चुका पत्रकार है। Ashok Vankhede जी, welcome है आपका Media Star World को आपने समय दिया। आप ये बताइए कि गुजरात के इलेक्शन को आप किस तरह से देख रहे हैं, क्या कुछ होने वाला है, क्या कुछ उम्मीद है?
धन्यवाद काजमी साहब। आजकल हमारे जैसे पत्रकारों को बुलाया कम जाता है, लेकिन सोशल मीडिया में जो बेबाक चैनल है, जो वाकई पत्रकारिता को जिंदा रखे हुए है, वहां पे रेगुलर मेरा अपीयरेंस होता है। आज आपके चैनल पे भी पहली बार आया हूं। मैं आपके सभी दर्शकों को एक बार प्रणाम करता हूं, नमस्कार करता हूं। और जो आपने सवाल पूछा मुझे कि गुजरात के चुनाव का, गुजरात के इलेक्शन का आपको क्या लगता है, तो उसमें देखिए, गुजरात कोई बहुत बड़ा स्टेट नहीं है। यदि इस देश का पूरा आप ज्योग्राफिया देखिए तो गुजरात एक छोटा मीडियोकर स्टेट है, जहां एक सौ बयासी का हाउस है और 26 लोकसभा सीटें आती है। लेकिन गुजरात इस देश की राजनीति के लिए बहुत मायना रखते हैं। उसका मुख्य कारण यह है कि गुजरात वर्तमान में जो सत्ता में भारतीय जनता पार्टी है, उनके जो आला कमान है, उनके जो सर्वा सर्वे सर्वा है अमित शाह और नरेंद्र मोदी, ये दोनों का वो राज्य है। गृह राज्य में प्रदर्शन अच्छा करना ये उनकी मजबूरी है, ये अनिवार्यता है यदि राजनीति में उन्हें 2024 में डंके की चोट पे रहना हो तो। तीन तीन यदि हाइपोथेटिकल बात करें तो तीन बातें हो सकती है गुजरात के चुनाव में। या तो भारतीय जनता पार्टी 140 140 सीटों पे जा सकती है, या भारतीय जनता पार्टी नब्बे पंचानवे पे सौ तक आ जाती है, या भारतीय जनता पार्टी अस्सी साठ तक पहुंच सकती है। अस्सी साठ पे पहुंचने पे नरेंद्र मोदी 2024 में चुनाव लड़ने के लिए आगे आएंगे, या उनके नेतृत्व में चुनाव होंगे, या उसके पहले नेतृत्व परिवर्तन होगा, ये देखना होगा। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी में अंदरूनी भी अनरेस्ट जबरदस्त है और गुजरात का चुनाव हारना एक राज्य का चुनाव हारना नहीं होगा, क्योंकि इसी गुजरात में एक बाय इलेक्शन केशुभाई पटेल हार गए थे, तो नरेंद्र मोदी जी ने यह कहा था कि एक बाई इलेक्शन हारने के मायने हैं हम राज्य हारने जा रहे हैं, तो फिर मुख्यमंत्री का बदलाव जरूरी है और केशुभाई पटेल की जगह नरेंद्र मोदी गए थे। वही थ्योरी यदि यहां लगते हैं तो गुजरात जैसा होम स्टेट यदि आप हार जाते हैं तो फिर 2024 में आपके नेतृत्व में चुनाव कैसा होगा, ये एक हो सकता है। यदि वो 140 सीटें लेके आते हैं तो कुछ लोग अभी है राजनीति में जिनको वो बाहर करने की हिम्मत नहीं कर पा रहे, जैसे गडकरी है, राजनाथ सिंह है, ऐसे तमाम लोगों के टिकट कटना तय है यदि ये 140 लाते हैं तो। और यदि ये 9500 तक आते हैं तो फिर इनकी स्थिति बहुत कॉम्प्रोमाइजिंग होगी। भले ही नेतृत्व में इनके चुनाव होगा, लेकिन इनका से जो होगा वो बहुत कमजोर पड़ जाएगा। अब हम आते हैं गुजरात पे। गुजरात पे नरेंद्र मोदी जब गए तब गुजरात में नरेंद्र मोदी ने गोधरा का जो कांड हुआ, जिनोसाइड हुआ, उसके बाद जो चुनाव हुए 2002 में, उस चुनाव में इन्होंने 127 सीटें हासिल की थी और कांग्रेस ने पचास बावन सीटें हासिल की थी। वो कांग्रेस का सबसे घटिया प्रदर्शन था, वर्स्ट प्रदर्शन, पुअर प्रदर्शन जिसको हम कह सकते हैं, और नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में वो सबसे बेहतरीन प्रदर्शन था। उसके बाद नरेंद्र मोदी का राम राज्य, क्योंकि BJP जहां राज्य करती है वो राम राज्य ही होता है, वो सुशासन होता है, वहां कोई भ्रष्टाचार नहीं होता, ये तमाम बातें कही जाती हैं। तो वो तथाकथित राम राज्य तब से 2002 से उसके पहले से चलता आ रहा है, 27 साल कंटिन्यूएशन में वहां सरकार है। लेकिन ताज्जुब की बात यह है कि हर विधानसभा चुनाव में BJP अपनी सीटें खोती गई और कांग्रेस अपनी सीटें बढ़ाती गई। 2019 में यह स्थिति होगी कि कांग्रेस 77 पे आई और BJP को 3 आंकड़ों पे जाना मुश्किल हो गया और 99 पे BJP रोकी गई। तो इसकी मायने ये है कि हर साल कहीं ना कहीं ब्रांड में डेंट पड़ रहा है, हर साल पॉपुलैरिटी में थोड़ी कम आती रही है। हाँ, वोट परसेंटेज की बात करें तो आपको वोट परसेंटेज फ्लक्चुएट होते हुए दिखाई देता है। वो इसलिए होता है क्योंकि शहरी सीटों में जो मार्जिन है वो कई बार ज्यादा हो जाते हैं, इसलिए वोट परसेंटेज बढ़ता है, लेकिन सीट कन्वर्जन नहीं है। बाय एंड लार्ज यदि गुजरात को मैं पूरा डिवाइड करूं तो गुजरात में रूरल गुजरात और अर्बन गुजरात ये दो अलग-अलग बिहेवियर पैटर्न दिखते हैं। रूरल गुजरात में आज भी कांग्रेस डंके की चोट पे अपना वजूद बनाए हुए हैं और जो 77 आई है उसमें से 60 से ज्यादा सीटें ये रूरल गुजरात की है। और यदि 99 पे BJP आती है तो BJP ने शहरों में स्वीप किया है। सूरत में 12 सीटें थी तो 12 सीटें स्वीप की। अहमदाबाद में टोटल 20-22 सीटें पड़ती है, अहमदाबाद रूरल और अहमदाबाद मेन, वो पूरी की पूरी उन्होंने स्वीप की थी। लेकिन शहरों में भले ही उन्होंने स्वीप की होगी, लेकिन कांग्रेस शहरों में इतना बुरा प्रदर्शन नहीं कर पाता होता कांग्रेस का जहां डिपॉजिट जब्त हो जाए। यदि अहमदनगर की मणिपुर एक सीट ले जहां पे नरेंद्र मोदी लड़ते थे, मणिनगर की, मणिनगर की सीट में कांग्रेस ने कभी अपना डिपॉजिट नहीं खोया। मतलब एक दस बीस हजार की हार जीत होती थी, लेकिन कांग्रेस अपना वजूद शहरों में बनाए रखते थे, लेकिन सीट कन्वर्जन नहीं था। आम आदमी पार्टी जब आई तो सबसे पहले सूरत में आम आदमी पार्टी जो कॉर्पोरेशन के इलेक्शंस हुए उसमें सूरत में आम आदमी पार्टी को अच्छा रिजल्ट मिला। उसका कारण ये था कि पटेल आंदोलन के साथ, हार्दिक पटेल के साथ जो लोग चले गए थे कांग्रेस में, उन्हें हार्दिक पटेल टिकट दिलवा नहीं पाए, तो वो लोग चुनाव लड़ना चाहते तो आम आदमी पार्टी ने उनको टिकट दिलवाया। वो अपने बलबूते पे चुनाव जीतवा के जीत के आए। वहां आम आदमी पार्टी का ऐसा वोट बैंक नहीं था जिसके भरोसे सूरत में उनको सीट मिले। लेकिन जब आपके पास सीटें आ जाती है तो फिर आप टॉक ऑफ the town हो जाते हैं। जब आप चर्चा में आ जाते हैं तो फिर आप उस चर्चा को कैश करने लगते हैं। और आम आदमी पार्टी का जो एग्रेसिव मीडिया कैंपेन है, एग्रेसिवनेस जो है उनमें, वो हमेशा उनको रिजल्ट ही देती है, ऐसी बात नहीं। हमें दिल्ली और पंजाब और फिर बाकी राज्यों की तुलना अलग अलग करनी होगी। वो गोवा में भी गए, वो उत्तराखंड में भी गए, वो यूपी में भी गए, वो हिमाचल प्रदेश में भी है। वो हर चुनाव करीब करीब लड़े हैं, लेकिन किसी चुनाव में उन्होंने वो नहीं हासिल किया जो दिल्ली में हासिल किया। दिल्ली में उन्होंने पहली बार अन्ना आंदोलन के सहारे अपनी नैया पार की। दूसरी ओर कांग्रेस दिल्ली में एक कांस्टेंट परसेंटेज पे थी। दिल्ली की बात करें तो सिर्फ मैं थोड़ा सा डेविएट हो रहा हूं आपको, क्योंकि आम आदमी पार्टी को समझाना जरूरी है कि आम आदमी पार्टी दिल्ली में, BJP का दिल्ली में तीस, बत्तीस से चौंतीस प्रतिशत, छत्तीस प्रतिशत का वोट बैंक कांस्टेंट है।
नहीं, कोई कोई बात नहीं, जी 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 बिल्कुल।
जब BJP सत्ता में आई थी तब भी उनका वोट बैंक, वोट परसेंटेज वही था। जब BJP 28 पे आई तब भी वोट बैंक, वोट शेयर वही था, और BJP जब 4 सीटों पे आई तब भी उनका वोट परसेंटेज वही था। BJP पहली बार सत्ता में तब आई जब समाज, बहुजन समाजवादी पार्टी ने दिल्ली में एंट्री की, आउटर दिल्ली बहुजन समाज पार्टी खा गई और कांग्रेस का वोट परसेंटेज डाउन आ गया। BJP सत्ता में आई, उन्होंने तीन चार, चार, तीन चार पांच सालों में तीन चार चीफ मिनिस्टर दिए, खुराना थे, साहिब सिंह वर्मा हो गए, सुषमा स्वराज हो गई। लेकिन जब कांग्रेस वापस आ गई तो कांग्रेस ने अपना वोट शेयर जो करीब करीब 60% था वो बरकरार रखा। लेकिन अन्ना हजारों के आंदोलन ने वो 60% शेयर में से करीब करीब पचपन छप्पन प्रतिशत शेयर आम आदमी पार्टी को दे दिया। उसके बाद आम आदमी पार्टी आई, वो राजनीति दिल्ली की जानती है अच्छी तरह से, इसलिए, और दूसरी तरफ शीला दीक्षित का बाहर जाना, फिर उनकी डेथ होना और कांग्रेस में कोई नया नेतृत्व नहीं होना, इसके कारण कांग्रेस अपना वोट बैंक वापस नहीं ले पाई। BJP आज भी 30 से 36 पे है। पंजाब में जब आम आदमी पार्टी गई तो पंजाब में आम आदमी पार्टी ने पहले चुनाव के बाद ही, मतलब उनका शायद दूसरा चुनाव था, तब उनके पास इतनी सीटें आ गई थी कि लीडर ऑफ अपोजिशन उनको मिल गया था। 3 से 4 उनके लोकसभा सदस्य थे। ऐसे में यदि आप अपोजिशन में लीडर है तो फिर आप सत्ता में जाने का रास्ता आपको खाली हो जाता है। यही कारण है कि पंजाब में उन्होंने जो अकाली दल की जगह ले ली, जो अकाली दल पहले कांग्रेस और अकाली दल था, वह अकाली दल और आम आदमी पार्टी, अकाली दल और की जगह आम आदमी पार्टी आई तो आम आदमी पार्टी और कांग्रेस आमने सामने रही। पांच साल कांग्रेस की सरकार रही, वहां लीडर ऑफ अपोजिशन और main opposition party Aam Aadmi party थी। सत्ता परिवर्तन हुआ, आम आदमी पार्टी सत्ता में आई। गुजरात में ऐसा नहीं है। गुजरात में ये गए हैं इस बार जोरों शोरों से गए हैं, लेकिन कांग्रेस का वहां अपना एक वजूद है। कांग्रेस मरी हुई हालत में भी पचास सीटें लाती है और आज कांग्रेस का वर्स्ट ऑफ वर्स्ट जो सर्वे भी है, कोई भी सर्वे कांग्रेस को साठ से नीचे नहीं दे रहा है। लेकिन मेरा मानना है कि सत्ताईस साल की एंटी इनकम्बेंसी है। एंटी इनकम्बेंसी का जो फॉर्मूला नरेंद्र मोदी जी के पास बहुत पुराना फॉर्मूला है, जब वो वहां थे मुख्यमंत्री तब भी वो सौ सौ लोगों के टिकट काटते हैं। उनको लगता है कि एमएलए के टिकट काटने से एंटी इनकम्बेंसी एमएलए के साथ चली जाएगी, तो नया फ्रेश चेहरा देने से वो चुनाव जीत जाएगा। ये हुआ, एक बार हुआ, दो बार हुआ, तीन बार हुआ, चौथी बार उन्हें समझ में आ गया कि ये नहीं होगा, तो उन्होंने पूरी कैबिनेट ही रद्द कर दी। पूरी कैबिनेट की कैबिनेट नहीं आ गई, ये पुरानी कैबिनेट के साथ एंटी इनकम्बेंसी चली जाएगी। लेकिन सवाल ये है, जो बहुत कम लोग इसको रेखांकित कर पाए हैं, पिछले तीन चार चुनाव से नरेंद्र मोदी के चेहरे पे वोट मांगे जाते हैं। नरेंद्र मोदी कहते हैं कि आप कमल पे बटन दबाइए, आप समझिए वोट मुझे जा रहा है। अब मोदी जी की जो एंटी इनकम्बेंसी है खुद की, उसका तोड़ मोदी जी के पास नहीं है। वो खुद को विड्रॉ करके किसी को प्रेजेंट नहीं कर सकते। इस बार भी वो अपने ही नाम पे वोट मांग रहे हैं, लेकिन सत्ताईस साल आपके नाम पे वोट देने से हमको मिला क्या? दो हज़ार दो में जब नरेंद्र मोदी आए थे तब की समस्याएं गुजरात की और आज की समस्याएं गुजरात की, कोई फर्क नहीं है। पॉल्यूशन है, नीचे ग्राउंड वाटर में आप जाइए, हजार फीट नीचे जाने के बाद भी पॉल्यूटेड वाटर मिलता है। एग्रीकल्चर के अपने प्रॉब्लम्स है, वाटर के अपने प्रॉब्लम्स है। सबसे बड़े प्रॉब्लम जो है महंगाई और बेरोजगारी। वहां इलेक्ट्रिसिटी जो का पावर का जो टेरिफ है वो देश में सबसे ज्यादा यदि कहीं है तो गुजरात में, उससे लोग त्राही त्राही हो रहे हैं। उसके बाद कॉलेज और स्कूल्स और हेल्थ सेक्टर, कोविड में हेल्थ सेक्टर को नंगा कर दिया कोविड ने गुजरात में। हाईकोर्ट से लेकर तमाम कोर्टों की स्ट्रिक्चर है सरकार पे कि आप रूरल में एक ऑर्डिनरी हेल्थ सेंटर नहीं दे पा रहे। एजुकेशन ड्रॉप आउट रेट यदि देश में सबसे ज्यादा कहीं है तो गुजरात में है। गुजरात में स्कूलों की समस्या है, टीचर्स की समस्या है। ये समस्या इतने सालों से है और आज के डेट में लोग इस बात को समझ में आ रहे हैं कि हमारा जीडीपी भले ही हम आगे जा रहे हैं, गुजरात तो पहले से संपन्न स्टेट था, गुजरात कोई मोदी जा, जाने की वजह से संपन्न स्टेट नहीं हुआ। गुजरात के लोग ही उद्यमी लोग हैं, एंटरप्राइजिंग लोग हैं, गुजरात के लोग ट्रेडिंग कम्युनिटी से आते हैं। जो पटेल कम्युनिटी है वो एग्रीकल्चर में है।
एग्रीकल्चर जहां रेनफेड एग्रीकल्चर थी वहां ठीक चल रहा था, नर्मदा का पानी आने के बाद वो भी लोग ठीक करने लगे। लेकिन फिर क्या ओवर प्रोडक्शन या फिर उस उपज को ठीक से भाव नहीं मिलना, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। वहां डेयरी का बहुत बड़ा आ, सेक्टर है जो डेयरी के लिए जाना जाता है। जहां डेयरी होगी वहां काजमी साहब जानवर भी होंगे। अब वो जानवर होंगे तो उनकी गोचर की जमीनें भी होगी। गोचर की जमीनें उद्योगपतियों को दी गई है, इसलिए वो जो गाय भैंसे हैं वो शहर के तरफ मुंह हो गए। तो शहरों में गाय और भैंसों का इतना प्रकोप है कि सरकार को एक बिल पास करना पड़ा। और फिर लोगों के जो गाय भैंस पालने वाले थे, इन्होंने जब बहुत बड़ा आंदोलन किया तो वो बिल वापस लेना पड़ा। तो कई ऐसी चीजें हैं जो ये दिखाई देती है कि वहां इस बार एंटी इनकम्बेंसी हेवी है, लोगों की नाराजगी हेवी है। कांग्रेस लगातार धीरे धीरे अपना प्रदर्शन ठीक करते आ रही है। कांग्रेस पे आरोप लगता है कि उनके पास नेता नहीं है, लेकिन फिर नेता तो BJP के पास भी नहीं। यदि मोदी जी और शाह जी छोड़े तो वर्तमान में जो मुख्यमंत्री है उसका नाम यदि आप किसी को पूछे तो गुजरात की जनता ही एक दूसरे को पूछ के नाम बताती है कि अच्छा अच्छा पटेल है कोई, क्योंकि जिसको आपने मुख्यमंत्री बनाया वो नेता है ही नहीं। वो पहली बार एमएलए बना और वो पहली बार मंत्री बना, वो कभी पॉलिटिकली हेवीवेट रहा नहीं। तो ये तमाम बातें हैं। इस बार विरोध बहुत हुआ है, विद्रोह बहुत हुआ है, बारह बारह लोगों को सस्पेंड करना पड़ा है। आपको जिन लोगों को आपने मंत्रिमंडल से निकाला उनको कहीं ना कहीं ऑर्गेनाइजेशन में एडजस्ट करने की बात हो रही है। वहां कर्मचारियों के आंदोलन पिछले पांच साल से चल रहे हैं, उन आंदोलन के लिए आपको कमेटी बनानी पड़ रही है। आपको हिंदू मुस्लिम एक करने के लिए वह कॉमन सिविल कोड लाने के लिए एक कमेटी की अनाउंसमेंट करनी पड़ रही है। तथाकथित जो गुजरात का विकास का मॉडल बताया जाता था वो ढकोसला था और वही ढकोसला अब सामने आ रहा है। इसी कारण BJP को लगातार इतनी मेहनत करनी पड़ रही है जितनी मेहनत वो किसी राज्य में करते हुए दिखाई नहीं देते।
हम्म।
लाखों करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट भेज दिए आपने। आपको वेदांता जो प्रोजेक्ट लाया है महाराष्ट्र से खींच के, उसके लिए आपको मार्केटिंग करना पड़ रहा है कि हमने देखो वेदांता का प्रोजेक्ट लाया, इतने लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। आपको एम्प्लॉयमेंट के मेले लगाने पड़ रहे हैं। भ्रष्टाचार वहां चरम पे है, कोई बोलता नहीं, इसका मतलब ये नहीं कि भ्रष्टाचार नहीं है। हाल ही में मोरबी में हुए एक्सीडेंट में 141 लोग मारे गए, लेकिन उस जिसको अरेस्ट करना चाहिए था, जिस कंपनी के पास कॉन्ट्रैक्ट था, वो कंपनी का मालिक इनके मंत्री का ब्याही है, मतलब समधी है। तो आज वो छोटे मोटे अधिकारियों पे हो रहा है और सर्वोच्च न्यायालय ने तो अभी स्ट्रक्चर पास किया, हाईकोर्ट को आदेश दिया है कि इसको ठीक से मॉनिटरिंग करके कल्प्रिट्स को बुक करो इसमें।
अच्छा वानखेड़े जी, वानखेड़े जी, जो बात मैं समझना चाहता हूं, इस वक्त BJP उन इश्यूज पर कोई इलेक्शन कैंपेन नहीं आगे बढ़ा रही जिसमें जो आपने बताया, जो प्रॉब्लम्स हैं, जो तरक्की नहीं हुई, बेरोजगारी, महंगाई, इन सब पर कोई बात नहीं हो रही। दूसरी तरफ कांग्रेस की तरफ से भी ऐसी वहां से रिपोर्ट्स हैं कि अभी चार पांच दिन पहले तक भी वहां कैंपेन कमेटी का कोई अनाउंसमेंट नहीं हुआ था। वहां कांग्रेस का जो कैंपेन चलना चाहिए जिस तरीके से, उसमें बहुत कमी आई। और एक और भी ये पता चला कि आम आदमी पार्टी पर भी जब से दिल्ली में शिकंजा कसना शुरू किया गया तब वहां बीजे आम आदमी पार्टी की कैंपेन भी काफी नीचे गई है। इसको आप किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए, कांग्रेस ने इस बार जरूर तय किया था कि वो BJP के ट्रैप में नहीं आएंगे, वो BJP के उठाए हुए सवालों के जवाब नहीं देंगे, क्योंकि नरेंद्र मोदी आज भी कहते हैं कि मुझे नीच कहा था, मुझे मौत का सौदागर कहा था, मेरी औकात दिखाने की बात हो रही है, मैं आपका हूं, गुजरात की अस्मिता पे बात हो रही है। इस बार कांग्रेस पार्टी ने अंदरूनी अंदरूनी लो लेवल पे रूरल एरिया में बेहतरीन कैंपेन शुरू किया। यही कारण था कि नरेंद्र मोदी जी को अपने भाषण में ये बोलना पड़ा कि कांग्रेस को आप लाइटली मत लीजिए, कांग्रेस अंदर ही अंदर चर्चा कर करके गांव में बुरी अच्छी तरह से प्रचार कर रही है। कांग्रेस आज किसी भी हालत में नरेंद्र मोदी के किसी सवाल का जवाब नहीं दे रही, इसलिए नरेंद्र मोदी का और BJP वाले भी समझ में नहीं आ रही उनको कि कांग्रेस ट्रैप में क्यों नहीं आ रही। मैं जब नरेंद्र मोदी आखिरी चुनाव लड़ रहे थे विधानसभा का वहां का, उसके बाद वो तो दिल्ली आ गए। उस टाइप का यदि आपने कैंपेन देखा होगा तो गुजरात में इतने इश्यूज थे, इतने इश्यूज थे कि जिसके ऊपर सरकार जा सकती थी, लेकिन नरेंद्र मोदी जी ने पहला इशू उठाया सोनिया गांधी के इलाज का खर्चा। पंद्रह दिन वो चला, वो बोगस साबित हुआ। उसके बाद उन्होंने पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड करके शशि थरूर की पत्नी को ऊपर लांछन लगाते हुए और भ्रष्टाचार के आरोप लगाते हुए वो पंद्रह दिन तक इशू चलाया। सारी कांग्रेस शशि थरूर को डिफेंड करने में लग गई, पहले सोनिया जी को डिफेंड करने में लग गई, और आखिरी आखिरी आठ दिन उन्होंने एक कागज दिखाया कि ये प्रधानमंत्री कार्यालय का लेटर है मेरे पास कि गुजरात का सरक्रीक ये पाकिस्तान को देने जा रहे हैं और जब तक मेरे जीवन में, मेरे शरीर में जान है, मैं ये होने नहीं दूंगा। ये फर्जी कागज था, क्योंकि उसके बाद तो प्रधानमंत्री बने हैं, अब प्रधानमंत्री कार्यालय उनके पास है। यदि ऐसा कोई कागज दिया होगा, वो कागज उनको पार्लियामेंट के पटल पर रखना चाहिए और सवाल पूछना चाहिए यूपीए सरकार को कि आप भारत का सरक्रीक किस अधिकार से और किस लिए पाकिस्तान को देने जा रहे थे। लेकिन जो ओरिजिनल इश्यूज थे, गोचर की जमीन, किसानों की आत्महत्या उस समय की, पानी का प्रॉब्लम, सौराष्ट्र पानी में त्राही त्राही हो रहा था, इस पे किसी को बोलने नहीं दिया। अब इससे लोगों ने सीख लिया है, इसीलिए कांग्रेस सिर्फ इश्यूज पे बात कर रही है, अपने एजेंडे पे बात कर रही है, और आम आदमी पार्टी उससे भी ज्यादा तेज निकली। उन्होंने इनका एजेंडा ही हाईजैक कर लिया। लक्ष्मी गणेश के फोटो नोट पे चाहिए करके ऐसा हिंदुत्व का कार्ड खेला कि मजबूरी में उनको यह अनाउंस करना पड़ा कि आप हमारी कैबिनेट ने तय किया है, ये कमेटी अपॉइंटमेंट होगी और वो कमेटी तय करेगी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड गुजरात पे कैसा लागू होगा। ये जब लक्ष्मी गणेश आने के बाद वो बहुत कॉशियस हो गए। अब हिंदुत्व का भी यदि एजेंडा आम आदमी हाईजैक करे और सारी चीजें आप हाईजैक करो तो फिर आपके पास बचता क्या है। कुल मिला के अंतिम पड़ाव में, जो मुझे लगता है आखिरी 3-4 दिनों में, और जिसका अब टोन सेट होना शुरू हो गया, फिर ये हिंदू मुसलमान पे ही आएंगे, क्योंकि गुजरात में ये बार-बार हिंदुत्व की बात कहेंगे। अमित शाह जी ने जो मदरसे और मजारे एक ऐसी गलत है, फेक है, इस पे बोलना शुरू किया है, इसके मायने अब इनके पास, इनके तरकश में कोई तीर नहीं बचे। पार्टी बहुत बुरी तरह से फंसी हुई है और लोगों का, लोगों के पल्स पता नहीं पड़ पा रहे पार्टी को।
अच्छा, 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 हाँ। अच्छा, मैं ये समझना चाहता हूं कि अभी जो राहुल गांधी ने वीर सावरकर के उस माफीनामे का जिक्र किया, क्या ये टाइमिंग सही था? क्या ये काम करेगा इलेक्शन में? इसका क्या असर होने वाला है?
देखिए, लोगों को वीर सावरकर समझना होगा। वीर सावरकर एक स्वतंत्र सेनानी थे। उन्होंने आजादी के लिए अपना परिवार बर्बाद होने दिया, उन्होंने आजादी की लड़ाई के लिए अपना बहुत पूरा जीवन त्याग दिया। ये जितना सच है, दूसरी सच्चाई उनकी है कि वो मराठी साहित्य के बहुत बेहतरीन साहित्यकार माने जाते हैं, वो भी सच्चाई है, लेकिन उनका लिखा हुआ पत्र भी उतना ही सच है, ये बात भी जानते हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी यदि वीर सावरकर के लिए कांग्रेस पे आक्रामक है और वीर सावरकर को हिंदू आइकॉन मानती है, तो फिर भारतीय जनता पार्टी क्या सावरकर का हिंदुत्व एक्सेप्ट करेगी? सवाल ये है। सावरकर का हिंदुत्व यदि एक्सेप्ट होता BJP को, तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना नहीं होती, क्योंकि जब हिंदू महासभा की स्थापना सावरकर जी ने की थी, वो वही हिंदुओं के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन था। फिर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ क्यों अलग से स्थापन करना पड़ा? क्योंकि जो सावरकर का हिंदुत्व था वो <coughs> बहुत कड़वा हिंदुत्व था।
थोड़ा एग्रेसिव और मॉडर्न हिंदुत्व था। उदाहरण के तौर पे सावरकर ने, यदि सावरकर, समग्र सावरकर वॉल्यूम टू आप पढ़ेंगे तो उसमें उन्होंने गाय के बारे में लिखा है। उन्होंने कहा कि गाय ना गोमाता है, ना गाय में कोई दैवी शक्ति है, गाय सामान्य पालतू जानवर है जिसके पालने से इंसानों की भलाई होती है, तो पालना चाहिए। गाय को भगवान मानने वाले ये इंटेलेक्चुअल बैंक्रप्सी दिखाई देती है समाज में, ये उन्होंने शब्द यूज किया। उसके बाद आगे वो कहते हैं कि जो चीज इंसान के काम के नहीं रहती है उसका इंसान चाहे वैसा उपयोग कर सकता है। उनको जब गाय के मांस खाने पे बोला गया था कि गाय का मांस वर्जित है या खाना योग्य है, उन्होंने कहा कि जो चीज आपके लायक नहीं बची अभी, फिर उसको जिस लायक है उतना उपयोग कर लेना चाहिए। तो गाय के भक्षण में भी उनका कोई विरोध नहीं था। तो ऐसे में ये कहना कि उस जमाने के तमाम आजादी के जो हमारे हीरो थे, लड़ाई लड़ने वाले, उन्होंने एक सेट फॉर्मेट में माफी मांगी थी, ऐसा नहीं हुआ। काले पानी की शिक्षा जो है, जो सजा है काले पानी की, यानी अंडमान निकोबार के सेलुलर जेल वाली सजा, वो सजा अलग थी। जवाहरलाल नेहरू ने जो सजा भोगी वो अलग थी, मैं मानता हूं इस बात को। लेकिन सावरकर अकेले नहीं थे, करीब करीब 600-700 लोगों को काले पानी की सजा हुई थी। अकेले महाराष्ट्र में से 100 नाम है जिनको काले पानी की सजा हुई थी। उन 600-700 में से बहुत ही कम लोग हैं जो वापस आ गए। लोग जेल में मर गए, लोग यातना सहन करके मर गए, लोग आत्महत्या करके मर गए, लोग भाग के मर गए कई, लेकिन लोग बहुत कम आ गए। सावरकर जी ने वहां एक पत्र लिखा। सावरकर जी का पत्र ट्रूली यूअर्स वाला पत्र नहीं है, ओबिडेंटली यूअर्स वाला पत्र नहीं है। राहुल गांधी ने सावरकर के उस पत्र का जिक्र किया। सावरकर को क्या ये भारत रत्न देंगे, सवाल यह है। महाराष्ट्र का भाजपा और शिवसेना लगातार सावरकर को भारत रत्न मांग देने की मांग कर रही है। अब 2014 से लगातार नरेंद्र मोदी सत्ता में है। सावरकर को भारत रत्न रोक, रोकने वाले कौन होते हैं? आप दे दीजिए उनको, यदि हिंदू आइकॉन है तो। सावरकर ये कभी महाराष्ट्र में राजनीति का मुद्दा हुए ही नहीं। महाराष्ट्र में किसी भी चुनाव में सावरकर कभी मुद्दा नहीं रहा। लेकिन सावरकर के अच्छाई के लिए यदि इंदिरा गांधी ने उनके ऊपर स्टैंप निकाला।
तो सावरकर की यदि कोई गलत चीज है, यदि उसको उजागर करने का अधिकार राइट टू एक्सप्रेशन में सबको है। यदि Ashok Vankhede एक, एक पत्रकार करके आपने मुझे यहां बुलाया और आपने मुझे बिठाया, लेकिन कल मैं किसी बैंक के गबन में मेरा नाम आता है, तो काजमी साहब आपको वो भी उजागर करना होगा कि वो अच्छे पत्रकार थे लेकिन बैंक के भ्रष्टाचार में भी लिप्त पाए गए। तो बैंक के भ्रष्टाचार में जाने से मेरी पत्रकारिता खत्म नहीं होती और मैं पत्रकार हूं इसलिए मैं भ्रष्टाचारी नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो जीवन के कई असंख्य पहलू हैं। महात्मा गांधी से लेके हमारे दर्शन शास्त्र में तो भगवान श्री कृष्ण को भी कई जगह गलत कहा जाता है। कई जगह जब गीता को भाषित करते, परिभाषित करते लोग, तो कई जगह ऐसी ऐसे भी लोग हैं कि जो श्री कृष्ण के उस वर्जन से नहीं मानते। हिंदुओं में भी कई ऐसे लोग हैं जो रावण की भी पूजा करते हैं। तो ये आज अलग
तो आप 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 <clears throat> गुजरात के बारे में अगर नतीजे के तौर पर लाया जाए तो क्या कांग्रेस की सीटें बढ़ेंगी, BJP सरकार में आएगी नहीं आएगी, कहीं कुछ अभी कुछ आप कहने की हालत में है क्या, कुछ बताने की क्या हो सकता है?
इतना जरूर इतना जरूर मैं कहने की हालत में हूं कि वहां भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाएगी।
हम्म
मैं सीटों पे नहीं जाऊंगा अभी।
हम्म हम्म
और भारतीय जनता पार्टी का रिकॉर्ड है, जहां दो सीटें मिलती वहां पे भी सरकार बनाती है, जहां कम सीटें मिलती वहां पे भी सरकार बनाती है।
हम्म
या तो मैं तो ये कहता हूं कि जब चुनाव जीतते हैं तो वो सरकार बनाते हैं और चुनाव हारते हैं तो यकीनन सरकार बनाते हैं।
ये बहुत बड़ी बात है। ये ये आ, आ, पिछले दिनों जो आ, तेलंगाना में चीफ मिनिस्टर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसमें उन्होंने बताया था कि जो लोग पकड़े गए थे एमएलएज को करने की, तो उन्होंने ये कहा था कि आठ स्टेट्स की सरकारें हम गिरा चुके हैं, चार हमारे टारगेट में हैं।
हाँ,
तो ये तो बिल्कुल पूरे पूरे भारत में ही तकरीबन वो कोशिशें और अब तक हमने आपने देखी हैं। और आपने जिस यकीन से कहा कि सरकार वो बनाएंगे, उसमें उनका वो वो चरित्र भी सामने रख दिया आपने कि वो इस तरह से भी कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने गुजरात के बारे में काफी कुछ बताया। कोई खास बात अगर आखिर में रह गई हो कुछ नतीजे के तौर पे आप ही कुछ अगर कंक्लूड करें तो।
नहीं, मुझे नतीजे की यही है कि ब्रांड मोदी दिन ब दिन अपना वैल्यू कम करता जा रहा है।
हम्म।
खासकर उत्तर प्रदेश के चुनाव में भी, भले ही उत्तर प्रदेश में सरकार आई हो, लेकिन हिंदुत्व का मुद्दा अयोध्या में सबसे ज्यादा BJP की सीटें चली गई, और बनारस जहां काशी विश्वनाथ का कॉरिडोर उन्होंने समर्पण किया देश को, और लगातार तीन दिन रहे, गली गली घूमे, उसके बावजूद सत्तावन में से चौबीस सीटें, सॉरी चौपन में से सत्ताईस सीटें समाजवादी पार्टी ले जाती है। तो कहीं ना कहीं वो ब्रांड इरोड होते हुए, ब्रांड कमजोर होते हुए, उसकी चमक कमजोर होते हुए दिखाई देती है।
जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने जो बीच में एक बात कही थी कि वो अपनी जो एंटी इनकम्बेंसी है उसका कोई तोड़ उनके पास नहीं है। तो अब बिल्कुल सेंट्रल पॉइंट पे आकर के ही अगर गिरने का कोई इंतजाम हो गया, और जिस तरह से आपने बताया कि वो डिटीरियोरेट हो रही है, तो उसके बाद बहरहाल काफी कॉशन, एक्स्ट्रा मेहनत और तमाम वो कोशिशें गुजरात में हो रही हैं जिससे वो इलेक्शन जीत सकें। आपने कहा कि वो सरकार बनाएगी, कैसे बनाएगी, कितनी सीटों के साथ होगी, कितने वो क्या कुछ करेगी बाद में इंतजाम, वो आने वाला वक्त बताएगा। बहुत बहुत शुक्रिया Ashok Vankhede जी, आपने हमें वक्त दिया। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद।
Media Star World के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें।